यदि बयालीस व्यक्ति किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त कर सके तो तीस व्यक्ति इस कार्य को कितने दिन में समाप्त कर सकेंगे? ऐसे क्वेश्चंस में सिर्फ आपको एक ट्रिक लगानी है कि जो पहली दो वैल्यूज है उनकी करनी है आपको गुणा, बयालीस इंटू पंद्रह, और बाद वाले से करना है हमेशा भाग, बस पंद्रह दूनी तीस, दो से काटेंगे तो इक्कीस। तो इसका मतलब है कि तीस व्यक्ति अगर इस कार्य को करने में लगेंगे तो इक्कीस दिन में ये काम समाप्त हो जाएगा। इसमें यही ट्रिक लगानी है, बस इतना सा काम करना है, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बारह व्यक्ति एक कुएं को बीस दिन में खोद सके तो बारह गुणा बीस, सीधा सीधा पहले दोनों की गुणा और बाद वाले से हमें करना है भाग। तो तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह, पाँच चौक बीस, चार चौक सोलह, तो सोलह व्यक्ति लगाने पड़ेंगे इसे पंद्रह दिन में खोदने के लिए। अब बात को समझ लीजिए कैसे ये होता है, क्यों होता है ऐसा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये है बारह व्यक्ति और बीस दिन में उसे खोदेंगे। ये है आपका विलोमानुपात। विलोमानुपात वो होता है कि जब एक चीज़ की बढ़ोतरी होती तो दूसरे की कमी होती है। अगर व्यक्ति ज़्यादा लगाएंगे तो हमें दिन कम लगेंगे और व्यक्ति कम होंगे तो दिन ज़्यादा लगाने पड़ेंगे जब जाके काम निपटेगा। ऐसे विलोमानुपात में जब भी हमें बाद वाली कोई भी संख्या लगानी है, अब यहाँ पंद्रह दिन दे के आपसे व्यक्ति निकलवाया, व्यक्ति दे देता और दिन निकलवाता तो भी पहले दो की गुणा बाद वाले से भाग। समानुपात में ऐसा नहीं होता, ये सिर्फ विलोमानुपात में होता है, उसमें जिसमें एक के बढ़ने से दूसरा कम होता है और एक के घटने से दूसरा बढ़ता है। ऐसे केसेस में पहले दो की गुणा करो, बाद वाले से भाग करो, आपका आंसर आ जाएगा। बस यही करना होता है। आज का ये ट्रिक कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर लीजिए ऐसी बढ़िया वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में new tricks and new questions के साथ। Thank you.